हेलो फ्रेंट्स, बहुत समय पहले हमने अपने एक लेक्ष्यर में बिटकॉइन की बात की थी बिटकॉइन एक डिस्टल करेंसी है और काफी चर्चा में रही है पिछले कुछ सालों में पर क्या आपको पता है कि देरार सम्थिंग कॉल इस आल्ट कॉइन और जो लोग डिस्टल करेंसी में इंटरस्ट रखते हैं उन्होंने शायद इसका नाम सुना भी होगा तो यह क्या है आल्ट कॉइन आज हम उसकी बात करेंगे जानते हैं सलल भाष्यों में कि आल्ट कॉइन क्या होते है सो सबसे पहले bitcoin आया bitcoin का detail video का link high button और description box में है उसे देख लीजिए सबसे पहले bitcoin आया और जब bitcoin popular हुआ तो उसके competition में बहुत सारे digital currencies आने शुरू तो लोग उन्हे alternate coins कहने लगे और धीरे धीरे वो alt coin कहलाने लगे सो bitcoin को छोड़के बाकी सबी digital currencies को एक general term में alt coin कहा जाने लगे अब ये तो आपको समझ में आ गया कि alt coin एक generic नाम है जैसे कि हम सारे बड़े शेहरों को जनरिक तरीके से metro city कहते हैं पर हरे का अपना एक नाम होता है जैसे दिल्ली, मुंबे, etc वैसे ही alt coin के अपने नाम है सब कितने तरह के alt coin है उनके बारे में थोड़ा जान लेते है सबसे पहले तो आते हैं mining based coins जो कि bitcoin की तरह ही होते हैं उनी की तरह mine किये जाते हैं यानि कि आपको अपने computer पे कुछ complex mathematical problem solve करने होते हैं जिसके बदले में आपको coin दिये जाते हैं अब वैसे थो bitcoin सबसे बड़ा coin है इस तरह का लेकिन दूसरा example आप ethereum ले सकते हैं और इसे हम mining based coin के category में डालेंगे अब आते हैं दूसरे number के दूसरे type के coins पे जो है stable coins stable coin एक प्रकार की crypto currency है जिसका मूल किसी अन्य संबत्ति जैसे कि US dollar हो गया या सोना हो गया उससे आकी जाती है सो सोने से भी आकी जा सकती है अब इससे होता क्या है कि जैसे bitcoin की value fluctuate होती है stable coins की value क्योंकि they are packed against an stable asset इतनी fluctuate नहीं होती है सो इनकी value जो है वो stable रहती है example के लिए terra USD है और terra USD US dollar के against में packed है अब आते हैं तीसरे तरह के coins के बारे में जानते हैं वह है meme coins meme coins बड़ा ही fancy type का crypto है मेरे हिसाब से इससे दूर रहना चाहिए बहुत ही volatile होता है meme coins में अक्सर lottery जैसा value होता है यानि कि इसकी कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ती है और फिस जटके से गिर जाती है internet और social media पर memes या चुटकलों से प्रदित होके एक crypto currency निकाली जाती है बहुत इसका अच्छा एक्जामपल है डॉक कोई डी ओ जी इजिसका code है डॉक कोई तो दोस्तों यह थी जानकारी alt coin के बारे में उम्हेद करता हूं कि आपको अब difference समझ में आ गया होगा कि bitcoin और alt coin दो different terms क्यों है इन दोनों में क्या difference है होफिली यह lecture आपके लिए informative रहा ऐसे ही अन्य lecture या वीडियो के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना मिलें अगले lecture में फिर मिलते हैं तब तक ही लिए बाबाए हैपी लग